हेलो स्टूरेंट्स आप सभी का सोगत है मारे इस यूडिव चैनल पर आज हम लोग बात करने आ ले हैं पटाना बयान की गतिवीदी पत्रक जो कच्छा साथ की और क्रम संक्यावन है और आज की लेट है 22-22 यहां आपको अपना नेम या अपनी टीचर का नेम लिखना है चलि तो एक बटे नौ एक भिन है अथार्थ नौ बराबर भागों में से एक भाग की बात हो रही है इसलिए हम कह सकते हैं मुहलाल के खेत में एक बटे नौ छेत्र में संत्रे उगाए गये हैं देखे बटा वा खेत में कितने छेत्रों में आम को गाता है तो आप देखोगे एक और दो तो आम कितने है दो बटे नौ छेत्र में कौन कौन से फल दो बटे नौ छेत्र में है तो एक तो आम है और दूसा अंगूर तो यहां लिख दोगे आम और अंगूर तो बिटा आपको क्या है यहाँ से पता चला ये दो प्रसना आपको अपनी कॉपि में भी करने होंगे चलिए आगे देखने क्या दिया गया उचित भिन्न क्या है एक ऐसा भिन्न जिसका अंस हर से छोटा हो ठीक है कहने का क्या मतलब है अंस यानि की अपर अपर यानि उपर ठीक है और हार मतलब हारा हुआ जो हार जाय वो नीचे तो यानि कि अंस जो है यानि उपर जो संख्या होगी वो छोटी हो नीचे वाली संख्या से इसे ही हम क्या कहते हैं उचित भिन बेटा कहते हैं अनुचित भिन क्या होता है इसका उल्टा होता है उपर उपर वाली संख्या क्या हो जाती है बड़ी हो जाती है नीचे वाली संख्या से तो उचित भिन्न क्या है उपर वाली संख्या छोटी नीचे वाली संख्या बड़ी अनुचित भिन्न क्या है उपर वाली संख्या बड़ी नीचे वाली संख्या छोटी देखें मिसरित भिन्न क्या होता है एक ऐसा भिन एक इस प्रकार का भिन जिसमें एक पूर्ण संक्या के साथ साथ उचित भिन भी हो जैसे दो एक बटे दो हो गया ठीक जैसे दो दो बटे तीन हो गया जैसे तीन पांच बटे साथ हो गया जैसे पांच एक बटे पांच हो गया समान भिन्न क्या होते हैं तो दो ऐसे भिन्न जिनका हर एक जैसा हो हर मैंने बताया क्या होता है नीचे जो लिखा होता है वो हर होता है तो हर एक जैसा जैसे यहाँ पर आप देखोगे दो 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 आ रहा है सब ही हरो में इसलिए ये समान भिन्न है विसम भिन्न क्या होता है विसम भिन्न वो होते हैं जिनमें एक या एक से अधिक दो या दो से अधिक भिन्नों के हर क्या हों भिन्नों ने बोला जाएगा जैसे यहां पर देखो तीन दिया गया है यहां पांच यहां साथ यहां ग्यारा दिया गया अच्छा प्रयास कीजिए मैं पहला प्रस्न निम लिखित में से समान और विसन भिन लिखिए तो देखो यहां समान भिन कौन से हो जाएंगे चार बटे 9, साथ बटे 9, एक बटे 9, तीन बटे 9, और छे बटे 9. विसम भिनन क्या हो जाएंगे, साथ बटे 16, ठीक, आपका 7 बटे 16 हो जाएगा, 5 बटे 8 हो जाएगा, और 2 बटे 3 हो जाएगा, चलो, आगे देखतें हैं, प्यादे बच्चों क्या दिया गया है? उचित निम लिखित में से उचित और अनुचित भिन लिखिये उचित भिन मैंने क्या बताया जिसमें उपार वाली संख्या छोटी नीचे वाली संख्या बड़ी तो ऐसी कौन सी यही देखो 4 छोटा है 7 बड़ा है 11 छोटा है 12 बड़ा है इसी तरीके से आप जाओगे 8 छोटा है, 9 बड़ा है 5 छोटा है, 16 बड़ा है यहाँ अनुचित में उपपर वाली संख्या बड़ी यानि 15 बड़ा, 9 छोटा देखो यहाँ पर है यहाँ पर क्या हो जाएगा 23 बड़ा, 4 छोटा है 18 बड़ा, 5 छोटा है इस तरीके से और यहाँ देखो 17 बड़ा, 5 छोटा तो यह आपके क्या हो जाएगा, अनुचित हो जाएगा आगे आपकी कारपत तरीका क्या होती बड़ा मेरे यहाँ पर समाप्त होती है, आपको वीडियो कैसे लगी कमेंट अब में बताना जरूर वीडियो को लाइक से और सस्काइब कमेंट जरूर करना